नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क के खास कार्यक्रम विश्व खबरों में आप सभी का स्वागत है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की बंद कमरे में हुई बैठक से भी पाकिस्तान को कुछ नहीं हासिल हुआ। हासिल होता भी क्या, जो उसका है नहीं वो उसे मिल कैसे जाएगा। दरअसल भारत सरकार ने जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 को हटाकर राज्य को दो केंद्र शासित क्षेत्रों का स्वरूप दिया तो पाकिस्तान बिलबिला उठा। पाकिस्तान ने अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से दखल देने की मांग की, लेकिन जब पूरी दुनिया ने अनुच्छेद 370 को हटाने को भारत का आंतरिक मसला बताते हुए पाकिस्तान से साफ कह दिया कि कश्मीर मुद्दे को द्विपक्षीय तौर पर सुलझाइए, तो पाक हुक्मरानों के पैरों तले की जमीन खिसक गई। पाकिस्तान की साख तो पूरी दुनिया में खराब थी ही, अब यह भी साफ हो गया कि उसकी सरकार की बात पर भी विश्व यकीन नहीं करता। जम्मू कश्मीर का विशेष दर्जा समाप्त होते ही पाकिस्तान चीन के सामने गिड़गिड़ाया। चीन ने ज्यादा तवज्जो नहीं दी तो पाकिस्तान और रूंधे गले से गिड़गिड़ाया तथा पुरानी मित्रता की दुहाई देकर मदद मांगी। आखिरकार चीन को पाकिस्तान की जिद के चलते जम्मू कश्मीर का विशेष दर्जा खत्म करने के भारत के फैसले पर चर्चा के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद से बंद कमरे में विचार विमर्श करने की मांग करनी पड़ी। वैसे यहाँ इस बात पर गौर करना चाहिए कि पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर का विशेष दर्जा समाप्त करने के भारत के फैसले पर चर्चा के लिए सुरक्षा परिषद की आपात बैठक बुलाने की मांग की थी, लेकिन जो आयोजित हुई वह थी बंद कमरे की बैठक। तो बंद कमरे की यह बैठक शुक्रवार देर रात हुई। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी यूएनएससी ने बंद कमरे में जो चर्चा की उसमें भी पाकिस्तान के हाथ कुछ नहीं लगा, क्योंकि पूरी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान सिर्फ और सिर्फ झूठ बोलता है और चीन उसके गलत कामों में उसका साथ देता है। पूरी दुनिया ने देखा था कि किस तरह मसूद अजहर को अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी घोषित होने से बचाने के लिए चीन ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया था, उसके बावजूद ज्यादा समय तक उसको बचा नहीं पाया था। अब जरा इस बंद कमरे में हुई बैठक का अर्थ और परिणाम समझिए। संयुक्त राष्ट्र के मुताबिक चीन ने सुरक्षा परिषद की कार्यसूची में शामिल भारत पाकिस्तान प्रश्न पर बंद कमरे में विचार विमर्श करने के लिए कहा था। चीन की ओर से किया गया यह अनुरोध सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष को भेजे गए पाकिस्तान के पत्र के संदर्भ में था। इतिहास में जाकर देखें तो संयुक्त राष्ट्र के रिकॉर्डों में उल्लेख मिलता है कि आखिरी बार सुरक्षा परिषद ने 1965 में भारत पाकिस्तान प्रश्न के एजेंडा के तहत जम्मू कश्मीर के क्षेत्र को लेकर भारत और पाकिस्तान के बीच विवाद पर चर्चा की थी। अब यह दूसरा मौका है जब संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी और अस्थायी सदस्यों ने इस पर चर्चा की। पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी इस चर्चा को अपनी बड़ी राजनयिक जीत के तौर पर पेश कर रहे हैं कि सुरक्षा परिषद 40 साल बाद कश्मीर मुद्दे पर चर्चा करने के लिए राजी हुई है। लेकिन जनाब कुरैशी, जरा यह समझ लीजिए कि 1965 और 2019 की इन चर्चाओं में बहुत बड़ा अंतर है, और वह अंतर यह है कि पहली बैठक बंद कमरे में नहीं, खुले सभागार में हुई थी, जो कि पूर्ण सुरक्षा परिषद की बैठक थी, और उस समय पाकिस्तान के साथ कई देश थे, जबकि आज उसके साथ लगभग कोई नहीं खड़ा है।
पहली बैठक में जो कुछ हुआ वह सबके सामने है, जबकि बंद कमरे की बैठक का ब्यौरा सार्वजनिक नहीं होता और संयुक्त राष्ट्र के नियमों के मुताबिक इन बैठकों में बयानों का शब्दशः रिकॉर्ड भी नहीं रखा जाता। ऐसी बैठकें सुरक्षा परिषद के सदस्यों की अनौपचारिक बैठकें होती हैं और इसे पूर्ण सुरक्षा परिषद की बैठक नहीं माना जा सकता, क्योंकि यह बंद दरवाजे के पीछे हुआ विचार विमर्श मात्र होता है। इसका किसी को किसी प्रकार का ब्यौरा या फैसला सार्वजनिक नहीं किया जाता। बंद कमरे में हुई इस बैठक में संयुक्त राष्ट्र के पाँच स्थायी और दस अस्थायी सदस्य देशों के प्रतिनिधि भी शामिल हुए। पाकिस्तान ने मांग की थी और चीन ने इस बात की पैरवी भी की थी कि पाकिस्तान के प्रतिनिधि को भी इस बैठक में बुलाया जाए, लेकिन संयुक्त राष्ट्र के नियमों के मुताबिक ऐसी किसी बैठक में यदि स्थायी या अस्थायी सदस्य देशों के अलावा किसी और देश को बुलाना है तो उसे सुरक्षा परिषद के पंद्रह में से कम से कम नौ सदस्यों की सहमति हासिल करनी होगी, लेकिन पाकिस्तान को चीन के अलावा किसी की सहमति हासिल नहीं थी, लिहाजा उसके प्रतिनिधि को इस बंद कमरे की बैठक में घुसने नहीं दिया गया। सुरक्षा परिषद की इस बैठक का क्या नतीजा निकलेगा यह तो तभी पता चल गया था जब पहले तो पाकिस्तान के प्रतिनिधि को बैठक में नहीं आने दिया गया और फिर बैठक से पहले ही रूस ने खुलकर बयान दे दिया कि कश्मीर मुद्दे पर संयुक्त राष्ट्र के दखल की कोई गुंजाइश नहीं है और यह दो देशों के बीच का मुद्दा है। पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने रूस से जब इस मुद्दे पर मदद मांगी थी तो रूसी विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव ने टकासा जवाब दे दिया था। फ्रांस और यूरोपीय यूनियन के सदस्य भी भारत के साथ खड़े रहे। देखा जाए तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कुल पंद्रह सदस्य हैं, इनमें से पाँच स्थायी सदस्य हैं और दस अस्थायी सदस्य हैं। स्थायी सदस्यों में चार देश अमेरिका, रूस, चीन और ब्रिटेन खुलकर भारत के साथ हैं, तो मात्र चीन ही पाकिस्तान का पक्ष लेता नजर आता है। अस्थायी सदस्यों में बेल्जियम, कोट डीवोएर, डोमिनिक रिपब्लिक, इक्वेटोरियल गुएनी, जर्मनी, इंडोनेशिया, कुवैत, पेरू, पोलैंड और साउथ अफ्रीका शामिल हैं। और यह सभी अस्थायी सदस्य पाकिस्तान के दावे को साफ-साफ पहले भी नकार चुके हैं और अब भी उसके साथ नहीं है। पोलैंड चूंकि वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का रोटेटिंग प्रेसिडेंट है, अतः उसके पास जो भी आग्रह आते हैं उन पर अमल करना ही है। इसलिए पाकिस्तान के पत्र और चीन के आग्रह पर हुई इस बैठक का अर्थ यह नहीं लगाया जाना चाहिए कि पोलैंड भारत के साथ नहीं है। दूसरी ओर चीन की बात करें तो पाकिस्तान के घड़ियाली आंसुओं पर इस दुनिया में कोई पसीजता है तो वह है सिर्फ चीन। चीन की भी अपनी कुछ मजबूरियाँ हैं जिनके चलते उसे अपने इस कुटिल मित्र की बात मानने पर मजबूर होना ही पड़ता है। दरअसल चीन का सीपीईसी प्रोजेक्ट गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र से होता हुआ पीओके और पाकिस्तान के मानसेरा से भी गुजरता है। यह इलाका खैबर पख्तूनख्वा में पड़ता है। सीपीईसी प्रोजेक्ट पर चीन के लगभग 12,000 नागरिक काम कर रहे हैं और चीन को इस बात का भय है कि यदि उसने पाकिस्तान का साथ नहीं दिया तो उस इलाके में प्रभावी जैश ए मोहम्मद के आतंकवादी कहीं उसके प्रोजेक्ट को या वहां काम कर रहे उसके कर्मचारियों को नुकसान ना पहुंचा दें। चीन ने अपने इस प्रोजेक्ट में अरबों युआन की राशि निवेश की है और यही कारण है कि इस निवेश को सुरक्षित बनाए रखने के लिए उसे पाकिस्तान के साथ यारी निभानी पड़ती है। फिलहाल इस रिपोर्ट पर इतना ही। बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहें Prabhasakshi के साथ।